तो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप लोग काफ़ी अच्छे होंगे। आज मैं आप सभी को फिर से भूगोल पढ़ाने के लिए आया हूं। भूगोल में मैंने पिछले क्लास में भूगोल का प्रथम अध्याय को प्रारंभ कर दिया था। प्रथम अध्याय जिसका शीर्षक है भूगोल एक विषय के रूप में। पिछली क्लास में प्यारे बच्चों मैंने आप सभी को भूगोल का अर्थ, भूगोल की परिभाषा को काफ़ी अच्छे तरीके से समझाया था और भूगोल के शाखाओं के भी बारे में मैंने बताया था। मैंने लेकिन लाइटली बताया था, ज़्यादा डिटेल से मैंने आपको भूगोल के शाखाओं के बारे में मैंने आपको नहीं बताया था। और मैंने कहा भी था कि नेक्स्ट क्लास में मैं आप सभी को भूगोल का जो शाखाएं हैं उनको काफ़ी अच्छे तरीके से अध्ययन करेंगे। ठीक है, मैंने पिछली क्लास में आप सभी को बताया था। इसलिए प्यारे बच्चों, ये जो आपका क्लास है यह आपका भूगोल का दूसरा क्लास है। मैं आपको लिख देता हूं पाठ दो, ठीक है, पाठ दो, ठीक है। तो हमारा क्लास कौन सा हो गया? तो ग्यारहवीं कक्षा, कक्षा ग्यारहवीं, विषय भूगोल, अध्याय एक, भूगोल एक विषय के रूप में इस अध्याय का यह दूसरा क्लास है। ठीक है, पिछली क्लास में मैंने भूगोल की शाखाओं के बारे में बताया था। मैंने कहा था कि भूगोल के शाखाओं को हम दो प्रकार से अध्ययन कर सकते हैं। पहला जो अध्ययन है वह क्रमबद्ध उपागम के आधार पर, ठीक है, क्रमबद्ध उपाग ये उपागम के आधार पर। तो प्यारे बच्चों, अभी सबसे पहले हम भूगोल की जो शाखा है, यानी इतना जितना हम जो लिखे हुए हैं ये सारा का सारा भूगोल का शाखा है। तो ये जो शाखा है ये शाखा आपका क्रमबद्ध उका क्रमबद्ध उपागम के आधार पर है। तो सबसे पहले हम लोग क्रमबद्ध उपागम के आधार पर क्या करेंगे, तो भूगोल की शाखाओं का अध्ययन करेंगे। फिर उसके बाद प्रादेशिक उपागम के आधार पर हम लोग अध्ययन करेंगे। मैंने आपको कहा था कि प्रादेशिक की तुलना में हम लोग क्रमबद्ध तरीके से काफ़ी ज़्यादा अध्ययन करते हैं, इसलिए हमें जो जोर देना है क्रमबद्ध उपागम के आधार पर काफ़ी ज़्यादा जोर आपको देना है। ठीक है, तो यहाँ से आपको निकलता है भूगोल की शाखाएं। ठीक है, तो प्यारे बच्चों देखिए, भूगोल का जो शाखा है वह क्रमबद्ध के आधार पर, किसके आधार पर? तो प्यारे बच्चों क्रमबद्ध उपागम के आधार पर इसे चार भागों में विभक्त किया जाता है। कितने भाग में? तो प्यारे बच्चों चार भाग में। सबसे पहला आपका भाग आ जाता है भौतिक, ठीक है, यानी भौतिक से भौतिक भूगोल। लास्ट में हम आपको यहाँ पर भूगोल लगा देंगे।
मैंने यहाँ पर भूगोल इसलिए नहीं लिखा क्योंकि हमारे पास जगह बहुत कम है। देखिए जगह कम है कि नहीं कम है, बिल्कुल जगह कम है। तो भूगोल का जो पहला क्षेत्र हो गया, या यूं कि इसे आप भूगोल भौतिक क्षेत्र कहिए या उपक्षेत्र कहिए या शाखा कहिए, बात आपका बराबर है, ठीक है। तो भूगोल का जो शाखा है वह चार शाखा में यह विभक्त है। पहला हो गया भौतिक भूगोल, दूसरा आपका हो गया सिद्धांत या दर्शन शास्त्र भूगोल, ठीक है, सिद्धांत या दर्शन शास्त्र भूगोल। तीसरा आपका हो जाता है जीव भूगोल। जीव भूगोल को ही हम लोग जैव भूगोल भी बोलते हैं, इसे अंतरापृष्ठ जीव भूगोल भी कहते हैं। तो जीव भूगोल की जगह यदि आप जैव भूगोल भी दे देते हैं, जैव भूगोल, तो भी किसी भी प्रकार का कोई बात आपको नहीं होगा, ठीक है। तो तीसरा हो गया अंतरापृष्ठ जीव भूगोल, ठीक है। चौथा आपका हो गया विविध एवं तकनीक भूगोल, ठीक है। और एक दो तीन चार पांचवा आपका हो गया मानव भूगोल। चूंकि यहाँ पर मानव है तो लास्ट में हम आपको भूगोल लिख देते हैं, मानव भूगोल, ठीक है। तो इस प्रकार से भूगोल का कितना शाखा हो गया, तो प्यारे बच्चों पांच शाखा हो गया। सॉरी मैंने पहले चार आपको मिस से बोल दिया था, पांच शाखा हो गया, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर हम कह सकते हैं कि भूगोल का कितना शाखा है, तो आपको कहना है भूगोल का क्रमबद्ध उपागम के आधार पर। किसके आधार पर? क्रमबद्ध उपागम के आधार पर भूगोल का पांच शाखा है। भौतिक भूगोल, सिद्धांत या दर्शन शास्त्र भूगोल, जीव भूगोल, विविध एवं तकनीक भूगोल, मानव भूगोल, ठीक है। इसको समझने में कोई दिक्कत? अब चाहे तो इसे आप भूगोल का उपक्षेत्र कहें, भूगोल की शाखाएं कहें, बात क्या है, बात आपको बराबर है, ठीक है। तो आपके एग्जाम में यदि प्रश्न आएगा कि भूगोल के किन्हीं दो उपक्षेत्रों को नाम लिखे, तो भूगोल का दो उपक्षेत्र कहिए या भूगोल का मान के चलिए कि शाखा कहिए, या आपके एग्जाम में आएगा कि भूगोल के शाखा का नाम लिखे, दो शाखा का नाम लिखे, तो इन पांचों में से कोई दो शाखा आप लिख आप सकते हैं, चाहे तो भौतिक भूगोल लिख सकते हैं, चाहे तो आप मानव भूगोल प्यारे बच्चों लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हमें क्या समझना है, तो प्यारे बच्चों हमें अब यहाँ पर से हर एक शाखाओं को काफ़ी अच्छे तरीके से समझना है। जैसे मेरा भौतिक भूगोल, चूंकि मैंने यहाँ पर भूगोल लिखा नहीं, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ भौतिक भूगोल, ठीक है। डायरेक्टली मैं यहाँ पर भौतिक मैंने आपको लिखा।
अब जो भौतिक यानी इस भौतिक का भी अपना शाखा होता है, यानी कि अपना क्षेत्र होता है। क्या होता है? क्षेत्र, ठीक है। तो भौतिक का क्षेत्र हो गया एक दो तीन चार, ठीक है। तो भौतिक भूगोल का कितना क्षेत्र हो गया, या यूं कहें कि भौतिक भूगोल का कितना शाखा हो गया, तो प्यारे बच्चों चार शाखा हो गया। पहला है भू आकृति, दूसरा है जलवायु, तीसरा है जल, और चौथा है मृदा। चाहे तो आप इसे भू आकृति विज्ञान भी बोल सकते हैं, ठीक है, चाहे तो जलवायु इसे विज्ञान भी बोल सकते हैं, चाहे तो इसे जलवायु जल विज्ञान भी बोल सकते हैं, और चाहे तो इसे मृदा भूगोल भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो भौतिक भूगोल के ही अंतर्गत प्यारे बच्चों हम लोग किसका अध्ययन करेंगे, तो भौतिक भूगोल के ही अंतर्गत हम लोग भू आकृति का अध्ययन करेंगे, यानी पृथ्वी का जो आकृति है वो सारा का सारा अध्ययन हम लोग भू आकृति विज्ञान के तहत करते हैं। और भू आकृति जो है यह किसके अंतर्गत आता है, तो भौतिक भूगोल के ही अंतर्गत आता है। अर्थात भू आकृति किसका उपक्षेत्र हो गया, तो प्यारे बच्चों भू आकृतिक भौतिक भूगोल का उपक्षेत्र आपको हो गया। अब यहाँ पे प्रश्न आएगा कि सर आप सबसे पहले यह बताइए कि आखिर भौतिक भूगोल होता क्या है। तो प्यारे बच्चों देखिए, पर्यावरण जो आप देख रहे हैं, प्रकृति में आप जो देख रहे हैं, प्रकृति में जो भी पर्यावरण में जो भी आपका उपस्थित है, जैसे जल हो गया, मृदा हो गया, जलवायु हो गया, समुद्र हो गया, पर्यावरण हो गया, इन सभी का अध्ययन, ठीक है, प्रकृति ने जिसे बनाया है, इन सभी का अध्ययन ही विशेष रूप से हम लोग भौतिक भूगोल में करते हैं, ठीक है। इसलिए भौतिक भूगोल के अंतर्गत हम लोग भू आकृति विज्ञान का अध्ययन करेंगे, यानी भू आकृति का अध्ययन करेंगे, ठीक है। उसके बाद जलवायु का अध्ययन करेंगे, ठीक है। जलवायु से ही हमें यह पता चलता है कि किन क्षेत्रों में आखिर ज़्यादा बारिश होता है तो क्यों होता है, कम होता है तो क्यों होता है। फिर हम जल, ठीक है, जल का अध्ययन करेंगे। जल के ही अध्ययन से ही हमें नदियों के भी बारे में काफ़ी ज़्यादा अध्ययन आपका है ना हो पाएगा। उसी प्रकार फिर मृदा का क्या करेंगे अध्ययन, यानी मिट्टी का अध्ययन कर पाएंगे। यदि मिट्टी उपजाऊ है तो वहाँ लोग रह सकते हैं, मिट्टी उपजाऊ नहीं है तो वहाँ का भूमि क्या, तो बंजर आपका है ना हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम लोग भौतिक भूगोल के अंतर्गत भू आकृति, जलवायु, जल और मृदा का अध्ययन करते हैं। और ये चारों का चारों आपका भौतिक भूगोल का क्या बन जाता है, तो प्यारे बच्चों उपक्षेत्र बन जाता है। क्या बन जाता है, उपक्षेत्र बन जाता है। आपके एग्जाम में यदि पूछा जाएगा कि भौतिक भूगोल के किन्हीं दो उपक्षेत्र के नाम बताएं, ठीक है, यदि आपके एग्जाम में पूछेगा कि भौतिक भूगोल के किन्हीं दो उपक्षेत्र के नाम बताएं, तो प्यारे बच्चों आपका जवाब क्या होगा, तो आपका जवाब कुछ इस प्रकार से होगा कि भौतिक भूगोल के दो उपक्षेत्र निम्नलिखित हैं, पहला मृदा भूगोल, दूसरा जलवायु, तीसरा जलवायु विज्ञान और चौथा भू आकृति। इन चारों में से कोई दो लिख दीजिए। जैसे मेरा मन है दो लिखने का, पहला मैंने मृदा भूगोल आपको लिख दिया और तीसरा मैंने जलवायु विज्ञान मैंने लिख दिया, ठीक है। तो इस प्रकार से यह कॉन्सेप्ट मेरा क्लियर हो जाता है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, भौतिक भूगोल को समझने में तो किसी भी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं। आपके लिए यह भौतिक भूगोल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। मैं आपको टिक लगा देता हूं, भौतिक भूगोल काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि प्यारे बच्चों देखिए आपका जो 11th है, 11th में खास करके भौतिक भूगोल ही पढ़ना है, ठीक है। 11th में खास करके हम लोग भौतिक भूगोल को पढ़ेंगे और 12th में हम लोग खास करके मानव भूगोल को पढ़ेंगे। अर्थात हमारे लिए जो अति महत्वपूर्ण हो जाता है, एक तो भौतिक भूगोल हो जाता है और दूसरा मानव भूगोल हो जाता है। अर्थात एक इसको ना इंपॉर्टेंट हो गया और दूसरा इसको ना इंपॉर्टेंट हो गया। बीच का जो पर्सन है, जैसे ये तीनों पर्सन उतना, ये तीनों पार्ट उतना इंपॉर्टेंट आपको नहीं है, ठीक है। आपको ये जो पूरा तालिका है अपने कॉपी में काफ़ी अच्छे तरीके से उतारना है, ठीक है। आप काफ़ी अच्छे तरीके से प्यारे बच्चों इसी प्रकार से उतार लीजिएगा ताकि आपके अध्ययन में, ठीक है, आपके अध्ययन में किसी भी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं हो। थोड़ा सा लाइट आपको कट गया है, एक मिनट लाइट में थोड़ा सा चेक कर लेता हूँ, ठीक है। चलिए खैर कोई बात नहीं। अब आपका चले आता है सिद्धांत और दर्शन शास्त्र। सिद्धांत या दर्शन शास्त्र बात आपके बराबर है। सिद्धांत या दर्शन शास्त्र भूगोल का प्यारे बच्चों दो उपक्षेत्र निकलता है या दो उपक्षेत्र कुछ इस प्रकार से। पहला है भौगोलिक चिंतन, यानी कि जब हम भौगोलिक चिंतन करते हैं, ठीक है, भौगोलिक घटनाओं का जब हम चिंतन करते हैं तो ये सारा का सारा विषय क्षेत्र किसके अंतर्गत आता है, तो भौगोलिक चिंतन भूगोल के अंतर्गत आता है, ठीक है। अब इसलिए भौगोलिक चिंतन भूगोल, ये जो मेरा भौगोलिक चिंतन भूगोल है यह किसके अंतर्गत आएगा प्यारे बच्चों, यह आपको आएगा सिद्धांत भूगोल के अंतर्गत आएगा। उसी के बाद यदि मानव पारिस्थितिकी, ये जो भूगोल है यह किसके अंतर्गत आएगा, ये भी दर्शन शास्त्र भूगोल के अंतर्गत आएगा। इस प्रकार से इस भाग का यह आपका दो उपक्षेत्र हो जाता है या दो शाखा आपको हो जाता है, ठीक है। इसी को भू एवं यानी भूमि एवं मानव पारस्परिक क्रिया भी कहते हैं, यानी कि मानव और पृथ्वी का पारस्परिक अध्ययन भी जो है इसी भूगोल के अंतर्गत आपको होता है। नेक्स्ट आपका है जीव भूगोल, अंतरापृष्ठ जीव भूगोल कहिए या इसी को जैव भूगोल कहिए, बात आपको बराबर हो।
ठीक है, जैव भूगोल के अंतर्गत आपको नाम से ही स्पष्ट है कि हम लोग जीवों का अध्ययन करेंगे। जैसे ठीक है, प्राणी भूगोल, प्राणी भूगोल में हमें जो है जीवों का अध्ययन हमको मिलेगा। तो प्राणी भूगोल प्यारे बच्चों किसका उपक्षेत्र आपको हो जाता है? तो जाहिर सी बात है प्राणी भूगोल आपका जीव भूगोल का एक उपक्षेत्र आपको हो जाता है। ठीक है, तो इस प्राणी भूगोल में हम लोग किस किस चीज़ों का अध्ययन करेंगे? तो जाहिर सी बात है हम लोग प्राणी का ही अध्ययन करेंगे। फिर पर्यावरण भूगोल, पर्यावरण भूगोल प्यारे बच्चों हम लोग जीव ये जैव भूगोल के अंतर ही पढ़ते हैं, अर्थात पर्यावरण जो भूगोल है वह जैव भूगोल का यानी जीव भूगोल का एक आपका उपक्षेत्र है। यानी जो भी हमारे समक्ष जो पर्यावरण है, वन है, जंगल है, उनका जो अध्ययन है हम लोग इसी पर्यावरण भूगोल में हम लोग करेंगे। ठीक है, पादक भूगोल इसी प्रकार पादक भूगोल है, पारिस्थितिकी भूगोल आपको हो जाता है। तो कुल मिलाकर के कहें तो जैव जो भूगोल है, जैव भूगोल का भी चार शाखाएं आपको निकलता है या चार उपक्षेत्र आपको निकलता है। यदि आपके एग्जाम में पूछेगा कि जैव भूगोल के किन्हीं दो उपक्षेत्र का नाम लिखे तो प्यारे बच्चों आपका उत्तर क्या होना चाहिए? जैव भूगोल का दो उपक्षेत्र निम्नलिखित है, पहला है प्राणी भूगोल, दूसरा है पर्यावरण भूगोल। तीन पूछेगा तो पादक भूगोल भी आप लिख सकते हैं, हालांकि तीन कभी पूछता नहीं, आपको दो ही आपको पूछता है। तो जैव भूगोल को भी समझने में प्यारे बच्चों किसी भी प्रकार का आपको कोई दिक्कत नहीं। इसलिए अब हम आते हैं विधि एवं तकनीक। ठीक है, विधि एवं तकनीक, इसके अंतर्गत प्यारे बच्चों हम लोग जो है भूगोल में मानचित्र या मानचित्र कला को पढ़ते हैं। किसको पढ़ते हैं? मानचित्र कला। आप जो जो भी मैपिंग जो आप देख रहे हैं वो सारा का सारा इसका अध्ययन जो है मानचित्र कला के अंतर्गत हम लोग करते हैं और ये मानचित्र कला जो है वह विविध एवं तकनीक के अंतर्गत आपको आता है। इसी प्रकार मात्रात्मक तकनीक हो गया, क्षेत्रीय सर्वेक्षण हो गया, जैसे किसी क्षेत्र में जनसंख्या कितना है, कम है कि ज़्यादा है, इस प्रकार से क्षेत्रीय जब आपका सर्वेक्षण है वो भी आपको विविध एवं तकनीक के ही अंतर्गत आता है। और उसके बाद भू रचना यानी पृथ्वी का रचना किस प्रकार से है, इनका अध्ययन भी आपको ये जो इनका अध्ययन भी हम लोग भू रचना के अंतर्गत करते हैं। इस प्रकार विविध एवं तकनीक का भी प्यारे बच्चों चार आपको शाखाएं आपको हो जाता है। इस चार शाखाओं का आप इस प्रकार के नाम आप याद कर सकते हैं। आपके लिए जो इंपॉर्टेंट हो जाता है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है मानव भूगोल। मानव भूगोल को विशेष रूप से हम लोग ट्वेल्थ में पढ़ेंगे। ठीक है, ट्वेल्थ में हम लोग प्यारे बच्चों खास करके मानव भूगोल को पढ़ेंगे और यहाँ से लेकर के ये पूरा पूरा हम लोग जो है ट्वेल्थ में मानव भूगोल को काफ़ी अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। अब यहाँ पे प्रश्न आएगा कि सर मानव भूगोल क्या होता है, तो मैंने पिछले भी क्लास में आप सभी को मैंने बताया था कि मानव जो है वह आपको पर्यावरण से स्वतंत्र नहीं है, यानी प्रकृति से प्यारे बच्चों स्वतंत्र आपको नहीं है।
मानव और पर्यावरण के जो बीच का जो रिश्ता है, यह रिश्ता काफ़ी अटूट है और इसी अटूट रिश्ते का परस्पर अध्ययन ही हम लोग मानव भूगोल आपको करते हैं। या इसको आप कुछ इस प्रकार से बोल सकते हैं कि मानव द्वारा निर्मित, ठीक है, मानव द्वारा निर्मित जो भी चीज़ है उनका विशेष रूप से अध्ययन ही मानव भूगोल कहलाएगा। अब मानव द्वारा निर्मित क्या-क्या है, तो मानव द्वारा निर्मित गांव है, शहर है, नगर है, कारखाने हैं, उद्योग है, रेलवे है, परिवहन है, इंटरनेट है, सेवाएं हैं, कितना चीज़ है प्यारे बच्चों, बहुत आपको चीज़ है। तो ये सभी चीज़ों का अध्ययन ही विशेष रूप से हम कहाँ करेंगे, तो प्यारे बच्चों मानव भूगोल के अंतर्गत करेंगे। अब ये जो मानव भूगोल का जो शाखाएं हैं प्यारे बच्चों, ये शाखाएं कुछ इस प्रकार से आपका है। सामाजिक एवं सांस्कृतिक भूगोल, लास्ट में आप लोग भूगोल जोड़ दीजिएगा, सामाजिक एवं सांस्कृतिक भूगोल। तो जाहिर सी बात है कि सामाजिक एवं सांस्कृतिक भूगोल के अंतर्गत हम लोग समाज के बारे में पढ़ेंगे, संस्कृति के बारे में पढ़ेंगे। संस्कृति का जो मतलब होता है पर्व हो गया, त्यौहार हो गया, उसका सिद्धांत हो गया, रीति रिवाज हो गया। समाज के अंतर्गत हम लोग जाति का अध्ययन कर पाएंगे, वर्ण का अध्ययन कर पाएंगे, वे किस प्रकार से मनोरंजन करते थे, मनोरंजन का साधन क्या था, किस प्रकार से वे जो है खेती किया करते थे, इस प्रकार से सभी बातों का हम सामाजिक के अंतर्गत पढ़ेंगे, ठीक है। दूसरा है जनसंख्या एवं बस्ती। जनसंख्या एवं बस्ती के अंतर्गत खास करके हम लोग गांव के बारे में पढ़ेंगे और नगर के बारे में पढ़ेंगे। तो गांव के, के बारे में पढ़ेंगे तो ग्रामीण बस्ती, नगर के बारे में पढ़ेंगे तो नगरीय बस्ती। तो इस प्रकार जनसंख्या एवं बस्ती का भी दो शाखाएं आपको निकल जाता है, एक ग्राम बस्ती, दूसरा नगरीय बस्ती, ठीक है। तो ग्राम तो जनसंख्या एवं बस्ती ये भी जो है मानव भूगोल का एक उपक्षेत्र है, या यूं कहें कि शाखाएं हैं। ऐतिहासिक, ऐतिहासिक के अंतर्गत जो भी ऐतिहासिक चीज़ें हैं उनका हम लोग विशेष रूप से अध्ययन करेंगे। राजनीति में राजनीतिक का अध्ययन करेंगे और खास करके आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है आर्थिक। आर्थिक में क्या होता है कि वो सभी चीज़ों का हम लोग अध्ययन कर, करेंगे जहां से अर्थ उत्पन्न होता है, यानी कि धन उत-, धन उत्पन्न होता है। तो धन कहाँ कहाँ से उत्पन्न होता है, तो कृषि से होता है कि नहीं होता, कृषि से होता है, पर्यटन से होता है, औद्योगिक से होता है, व्यापार एवं परिवहन से होता है, सेवाएं से हो से होता है, अवसंरचना से होता है। तो कृषि, तो यहाँ पर प्यारे बच्चों आपका कृषि भूगोल हो गया, पर्यटन भूगोल, औद्योगिक भूगोल, व्यापार एवं परिवहन भूगोल, सेवाएं भूगोल, ये सभी का सभी किन का उपक्षेत्र है, तो आर्थिक भूगोल का उपक्षेत्र, ठीक है। और ये आर्थिक भूगोल उपक्षेत्र किसका है, तो प्यारे बच्चों मानव भूगोल का उपक्षेत्र है। यदि आपके एग्जाम में पूछा जाएगा कि मानव भूगोल के किन्हीं दो उपक्षेत्रों को के नाम लिखे, तो प्यारे बच्चों आप क्या लिखिएगा कि मानव भूगोल के दो उपक्षेत्र निम्नलिखित है, पहला आर्थिक भूगोल, दूसरा ऐतिहासिक भूगोल या मन है सामाजिक एवं सांस्कृतिक भूगोल, ठीक है। तो प्यारे बच्चों यहां तक जो हमारा, ठीक है, जो यहां तक हमारा जो शाखाएं हैं भूगोल का, वह किसके आधार पर है, तो क्रमबद्ध उपागम के आधार पर है। अब प्यारे बच्चों आपको स्पष्ट हो रहा है कि हम, हम लोग जो भी अध्ययन कर पा रहे हैं यह आपका क्रमबद्ध तरीके से है, तरीके से है कि नहीं है प्यारे बच्चों, बिल्कुल आपका क्रमबद्ध तरीके से है।
अब यहाँ पर देखिएगा तो आपका बहुत सारा प्रश्न उत्पन्न हो रहा है। क्या-क्या प्रश्न उत्पन्न हो रहा है? पहला प्रश्न आपको यदि लघु की हम बात करें, लघु में आपसे कई बार पूछता है कि मानव भूगोल के किन्हीं दो उपक्षेत्र के नाम लिखें, ठीक है। तो मानव भूगोल के दो उपक्षेत्र क्या हो जाएंगे? तो प्यारे बच्चों, एक राजनीतिक भूगोल, दूसरा आर्थिक भूगोल। इसी प्रकार से आपके एग्जाम में यह भी पूछेगा भौतिक भूगोल के किन्हीं दो उपक्षेत्र के नाम लिखें, तो भौतिक भूगोल के दो उपक्षेत्र आपको निम्नलिखित है, मृदा भूगोल, भू आकृति भूगोल। इसी प्रकार से यदि पूछेगा कि भूगोल के किन्हीं दो उपक्षेत्र के नाम लिखे, तो भूगोल के दो उपक्षेत्र निम्नलिखित है, भौतिक भूगोल और मानव भूगोल, ठीक है। तो प्यारे बच्चों देख रहे हैं कि कितना सारा प्रश्न आपको उत्पन्न हो रहा है। इसी प्रकार यदि आपको पूछा जाएगा कि कि मृदा भूगोल, ठीक है, मृदा भूगोल निम्नलिखित में से किनकी शाखाएं हैं, भौतिक भूगोल, मानव भूगोल, ठीक है, या इनमें से कोई नहीं, तो उत्तर क्या हो जाएगा? तो प्यारे बच्चों भौतिक भूगोल आपको हो जाएगा। इस प्रकार से आप देख रहे हैं कि वस्तुनिष्ठ प्रश्न भी कितना आपको बन पा रहा है। तो प्यारे बच्चों यहाँ तक हमारा जो क्रमबद्ध उपागम के आधार पर है, मेरा यह आपका भूगोल का शाखा रहा। अब हम देखेंगे प्रादेशिक उपागम के आधार पर भूगोल का शाखा, ठीक है। तो मैं इसको मैं मिटाता हूं। यदि आप अपने कॉपी में लिखना चाहते हैं तो आप इसको लिख लीजिएगा, या मन है तो स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिएगा, ठीक है। तो प्यारे बच्चों स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिए। इसलिए चूंकि इतना लंबा लंबा था इसलिए पहले मैंने लिख दिया, क्योंकि लिखने में काफ़ी ज़्यादा समय आपको निकल जाता है, ठीक है। तो मैं इसे मैं मिटा देता हूँ। अब हम लोग लिखेंगे प्रादेशिक उपागम के आधार पर, ठीक है। ये उतना इंपॉर्टेंट है नहीं, इसलिए बस थोड़ा बहुत जान लेते हैं। प्रादेशिक उपागम के आधार पर, ठीक है, क्या क्या हो जाएगा? सबसे पहला आपको हो जाएगा क्षेत्रीय अध्ययन या प्रादेशिक अध्ययन। प्रादेशिक अध्ययन ही आपका क्षेत्रीय अध्ययन आपको कहलाता है, ठीक है। प्रादेशिक अध्ययन, प्रादेशिक अध्ययन को ही हम लोग प्यारे बच्चों क्षेत्रीय अध्ययन भी बोलते हैं, ठीक है, क्षेत्रीय अध्ययन, ठीक है, पहला हो गया। दूसरा प्रादेशिक विकास, प्रादेशिक विकास, तीसरा प्रादेशिक विश्लेषण, प्रादेशिक विश्लेषण, फिर उसके बाद प्रादेशिक योजना, प्रादेशिक योजना, ठीक है। यहां पर प्यारे बच्चों आपका प्रादेशिक योजना दो भागों में टूट जाता है, एक ग्रामीण स्तर पर या देश या ग्रामीण, ठीक है, योजना, दूसरा शहरी योजना, शहरी योजना, ठीक है। इसी प्रकार से ये भी आपको टूटेगा, ठीक है। स्थूल प्रादेशिक अध्ययन, स्थूल प्रादेशिक अध्ययन, उसके बाद हो जाएगा मध्य प्रादेशिक अध्ययन, मध्य प्रादेशिक अध्ययन, इसी प्रकार सूक्ष्म प्रादेशिक अध्ययन, सूक्ष्म प्रादेशिक अध्ययन, ठीक है। अब जो प्यारे बच्चों जो मैंने भूगोल का शाखा मैंने जो लिखा है, यह शाखा भूगोल के प्रादेशिक उपागम के आधार पर, किसके आधार पर? प्रादेशिक उपागम के आधार पर। इससे पहले मैंने क्रमबद्ध उपागम के आधार पर देखा था। प्रादेशिक उपागम के आधार पर भूगोल का जो शाखा जो बढ़ जाएगा, प्रादेशिक उपागम यानी प्रादेशिक अध्ययन यानी कि क्षेत्रीय अध्ययन, अर्थात हम लोग क्षेत्र का अध्ययन करते हैं पूरे देश में या पूरे जितना भी क्षेत्र है सभी क्षेत्रों का अध्ययन हम लोग प्रादेशिक अध्ययन के आधार पर ही हम लोग कर लेते हैं। अब प्रादेशिक का हम लोग यानी एक क्षेत्र का अध्ययन किया, अध्ययन करने के बाद फिर हम आगे क्या करेंगे, उनके लिए विकास का कदम उठाएंगे। तो विकास करने के लिए हम लोग फिर प्रादेशिक विकास का अध्ययन करेंगे कि, कि किस प्रकार से विकास करना है।
फिर विकास करने के बाद फिर हम उसका प्रादेशिक यानी क्षेत्र का विश्लेषण करेंगे कि विकास हुआ कि नहीं हुआ, यदि हुआ है तो कितना हुआ है, ठीक है। फिर उसके लिए हम हम लोग क्या करेंगे बाद में, तो योजना को तैयार करेंगे, ठीक है। प्रादेशिक योजना यानी क्षेत्रीय योजना को तैयार करेंगे। जैसे कि मान के चलिए कोई क्षेत्र है, एक गांव है, ठीक है, एक गांव, एक गांव का हम लोग सबसे पहले प्रादेशिक अध्ययन अध्ययन किए, अध्ययन कोई करके गया, इस गांव में कोई सड़क नहीं है, सड़क है, सड़क नहीं है, तो अध्ययन कर पाए किससे, प्रादेशिक अध्ययन से यानी कि क्षेत्रीय अध्ययन से। इस गांव, गांव का नाम हम ले लेते हैं पटना, पटना में कोई सड़क नहीं है, ठीक है। तो प्रादेशिक अध्ययन के तहत हम लोग इसका अध्ययन कर पाए। अध्ययन करने के बाद यहाँ पता चला कि सड़क नहीं है, तो इसके विकास के लिए हम लोग क्या करेंगे, कार्य करेंगे, ठीक है। अब विकास के लिए कार्य करेंगे, फिर उसके बाद इसका क्या करेंगे, विश्लेषण करेंगे और अनेक प्रकार का योजना बनाएंगे। अब ये जो योजना है, इसी योजना के अंतर्गत हम लोग सड़क बनाएंगे। आप देखिएगा कि आपके गांव में बहुत सारा सड़क भी होगा जिस पर लिखा हो, होगा प्रधानमंत्री ग्रामीण योजना, काफ़ी ज़्यादा आपको लिखा होगा। तो इसी प्रकार प्रादेशिक जो योजना है ये भी दो भागों में बढ़ जाता है, एक ग्रामीण योजना और दूसरा शहरी योजना, ठीक है। ग्रामीण योजना और और देश का योजना आपको एक कैटेगरी में आपको चले आता है और शहरी योजना एक होता है। आप देखिएगा तो जो भी जो योजना भी जो आता है गांव के लिए अलग आता है और आपको शहर के लिए अलग आपको आता है, ठीक है। तो इस प्रकार से प्यारे बच्चों हम लोग प्रादेशिक उपागम के अंतर्गत हम लोग भूगोल का अध्ययन है ना कर पाते हैं। खास करके लिए आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाता है क्रमबद्ध है ना तरीका, तो कोशिश करिएगा कि क्रमबद्ध तरीका आप अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर आपका जो अध्याय है यह अध्याय आपको समाप्त होता है। नेक्स्ट क्लास में मैं आप सभी को प्रश्न उत्तर करा दूंगा और प्रश्न उत्तर करा करके ये जो अध्याय है इस अध्याय को मैं समाप्त कर दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय, जय हिंद।